हेलो तो स्वागत है आप सबका teams4win में। बात करने वाला हूँ अपना आज के लिए जो एक बेस्ट मैच रहेगा। अब क्या क्या आज के लिए जो प्रेडिक्शंस रह सकती है, आ, कौन आज के लिए चल सकता है कौन नहीं, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। अब देखो कल भी बताया था आपको कि वह पिच ऐसी है जहाँ स्पिनर एकदम काम कर सकते हैं। लॉर्ड पॉप जिन्होंने ग्रैंड लीग में ट्राई किया उन्होंने ज़बरदस्त धमाल मचा दिया। मैथ्यू शॉर्ट यहाँ से अच्छा करके गया, ठीक है। तो इसके लिए पूरा वीडियो देखोगे तो फ़ायदा तो मिलेगा ही। अब आज के लिए स्पिन चलेगी नहीं चलेगी, पेसर्स अच्छा करते कि नहीं करते हैं, आ, कैसा स्कोर बनता है, मेलबर्न का ग्राउंड है, ग्राउंड इतना बड़ा रहता है, तो क्या प्रेडिक्शंस आते हैं, कौन से बैटर चलेंगे उनसे नहीं, तो सारी चीज़ें कर लेते हैं डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से वो भी कर लो, और हाँ बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। बाकी अभी चलते हैं ज़रा अपने भाई आ, क्या कुछ आज के लिए प्रेडिक्शंस रहते हैं, ठीक है, क्या रहता है क्या नहीं। आ, बट उससे पहले एक काम और करना कि Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है और फर्स्ट कमेंट में भी है, तो काफ़ी सारी जो अपडेट्स है, टीम्स है, गिव अवेज है, सब चीज़ें आपको वहाँ देखने को मिलती है, तो मिस बिल्कुल नहीं करना। बाकी अभी चलते हैं चलो अपने मैच के ऊपर। 145 रहेगी देखो इस मैच की डेडलाइन, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पर रहने वाला है मुकाबला। बाकी आते हैं ज़रा आगे निकलकर, 68 मैचेस देखो हो चुके हैं इस ग्राउंड पर, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीते उनतीस और चेज करने वाली टीम ने जीते हैं अड़तीस। अब वैसे तो यहाँ पर मैं बोलूँगा डिफेंड भी हो जाता है टोटल, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, बट हाँ फिर भी स्टिल जो भी टीम यहाँ पर टॉस जीती है वो चेज़ करना ज़्यादा पसंद करती है, क्योंकि चेज़ यहाँ काफ़ी हद तक फेवरेबल रहता है, ठीक है, फेवर में रहता है। 159 यहाँ का एवरेज स्कोर है, बहुत बड़ा ग्राउंड है, बड़ी बाउंड्रीज होती है। आ, ये समझ कर चलो जहाँ भाई दूसरे ग्राउंड में छक्का चला जाएगा मारने के बाद में, वहाँ वो बॉल कैच आउट हो जाती है, ठीक है। यहाँ वो वाला सीन है जहाँ दो रन भागने होते हैं, यहाँ इस ग्राउंड में बैटर्स तीन रन भाग जाते हैं, तो इतना बड़ा एक ग्राउंड रहता है, तो चौके छक्के थोड़े कम लगते हैं, स्पिनर्स का रोल बढ़ जाता है। अब ज़रा आगे आते हैं ज़रा अपने भाई रिसेंट मैचेस क्या रहेंगे, बट उससे पहले आपको मैं एक और चीज़ बता दूं कि कहाँ आपको जो ये वाला मैच खेलना चाहिए, कहाँ आपको फ़ायदा हो सकता है और क्यों खेलना चाहिए, ज़रा उसके बारे में क्यों खेलना चाहिए तो दस रीज़न है पूरे के पूरे, वो आप देख लेना। बट उसके अलावा मैं आपको बताऊँ तो Real11 का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर लेना और रेफर कोड में OMKAR ज़रूर यूज़ करना ताकि अलग से फीचर्स भी आपको मिले, क्योंकि ये ऐप पर सिर्फ फैंटेसी नहीं है, ये ध्यान रखना। फैंटेसी तो है ही है, ठीक है, जो अपनी नॉर्मल रहती है, बट और भी बहुत सारे ऑप्शन है खेलने के लिए, वो आपको तभी पता चलेंगे। और साथ साथ आगे एक्सक्लूसिव गिवअवेज भी आने वाले हैं, तो उसके लिए रेफर कोड जरूर यूज़ करके रखो। और बाकी देखो यहाँ पर क्यों खेलना चाहिए, एंट्री फीस कम है एक तो, उसके अलावा यहाँ पर आपको जीएसटी नहीं लगता है, ठीक है, आ, चल जाएगा, जीएसटी लगता नहीं है, टीडीएस यहाँ पर आपको जो भी कटता है वो हंड्रेड परसेंट कैशबैक मिल जाता है, आ, तो ये समझ के चलो कि टीडीएस भी नहीं कटता है, ठीक है, क्योंकि वापस मिल रहा है। आ, साथ साथ बहुत सारी लीग्स ऐसी हैं जहाँ कमीशन ही नहीं है, मतलब जितना लगाओ जितने भी मेंबर्स के लिए होगी उतना मल्टीपल टाइम्स आपको मिलता है, एंड साथ साथ विड्रॉल चार्जेस भी नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर अगर ट्रस्ट का इशू आए तो देखो ये चेहरे देख लेना, फिर कबड्डी जो देखता होगा उसको पता होगा रविंद्र पहल है, बाकी क्रिकेट वालों तो यहाँ से गौतम गंभीर और कुलदीप यादव ब्रांड एम्बेसडर है आपके। तो भाई सब ट्रस्ट की भी कोई दिक्कत नहीं है ना, तो जल्दी जाओ डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर लेना। बाकी चलते हैं ज़रा अपने आगे। आ, तो रिसेंट मैचेस की देखो बात करें तो भाई पिछला मैच यहाँ पर थोड़ा बारिश से रहा था, ठीक है, बारिश की वजह से फोर्टीन ओवर्स का ही हुआ था, जिसमें फिर स्टार्स की टीम ने रेनेगेड्स के अगेंस्ट में चेज करके आठ विकेट से वो मुकाबला जीत लिया। पाँच विकेट पेस के थे और पहली इनिंग में चार विकेट स्पिन करे, क्योंकि यहाँ पर स्पिन काफ़ी ठीक हो रही थी। और जैसे मैंने बताया एक वो बाउंड्री एडवांटेज तो रहता ही है स्पिनर्स को कि भाई स्लाइटेड डिलीवरी डालो, मारने जाते हैं बैटर्स, बाउंड्री पर कैच आउट हो जाते हैं, वो चीज़ तो रहती है। बट हाँ पिच से भी थोड़ी बहुत मदद है स्पिनर्स को यहाँ पर, क्योंकि उससे पहले जो मैच हुआ थर्टीन ऑफ दिसंबर को, वहाँ पर भी पाँच विकेट स्पिन के देखे गए थे। और इवन अगर मैं पिछले सीजन पर चले जाऊँ, पच्चीस जनवरी और सोलह जनवरी को हुए थे, आठ विकेट स्पिन के, चार विकेट स्पिन के। पेसर्स के तो है ही नो डाउट, बट स्पिनर्स के विकेट है। स्कोर की बात करूँ बहुत बड़ा नहीं बनता है, वन फिफ्टी नाइन ये पिछले सीजन का है, स्टार्स ने बनाए थे। फिर उसके बाद में एक मैच हुआ था पच्चीस को, उसमें एक सौ उन्नीस बना था। अब इस सीजन का उन्नीस ओवर में स्टार्स की टीम एक सौ एक पर ऑल आउट हो गए थे, स्कॉचर्स की टीम ने चेज कर दिया। यहाँ पर फोर्टीन ओवर में रेनेगेड्स नाइन्टी सेवन ही बना पाई और स्टार्स की टीम ने भाई बारह ओवर में एक सौ एक बना दिए। तो स्कोर भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर बड़ा बनते हुए दिख नहीं रहा है। ओवरऑल बात की जाए तो विकेट्स जो है वो पहली इनिंग में ज़्यादा गिरते हैं, जैसे आप पेसर्स के भी एटीन और स्पिन के थर्टीन इनिंग है। वहीं पर अगर हम यहाँ पर देखें तो भाई विकेट्स आधे हो जाते हैं बिल्कुल। नौ विकेट यहाँ आपको पेस के देखने को मिलते हैं, आठ विकेट स्पिन के। ये है सेकंड इनिंग के विकेट और ये है यहाँ से फर्स्ट इनिंग के विकेट्स। अब आते हैं ज़रा प्लेइंग इलेवन के ऊपर। तो प्लेइंग इलेवन की बात करें तो आपको यहाँ से देखने को मिल जाता है भाई टॉम रोजर्स और उसके बाद में सॉरी साथ में देखने को मिलेंगे डैन लॉरेंस। और हार्पर का जो है वो बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे कर दिया, ध्यान रखना छठे नंबर पर भेज दिया, तो ज़्यादा यूज़फुल आपके लिए हार्पर बनता नहीं है, पर चले भी ना तो भी दिक्कत नहीं है अपने पास में, चले तो भाई चले, कोई दिक्कत नहीं। ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में तो मैं बोलूँगा आपका सौ में से भी एक अपोनेंट नहीं लाने वाला हार्पर को। बाकी उसके बाद में टॉम रोजर्स है जो इवन फोर्टी सिक्स यहाँ पर बना करे, ठीक ठाक से फॉर्म में है। देखो उतना कुछ खास रहा नहीं है रोजर्स का फॉर्म के बाद बहुत ज़्यादा रन्स बनाए हो, बट ऐसा भी नहीं रहा है कि आपको पॉइंट्स ही ना दे के गया हो। पॉइंट्स ना दिए वाला मैच तो सिर्फ एक ही है जिसमें आठ रन पर आउट हुआ था। पिछले में फोर्टी सिक्स बनाए, उससे पहले इक्कीस, बीस, इक्कीस और बाईस। तो अभी तक का जो फॉर्म है वो रोजर्स का काफ़ी हद तक ठीक रहा है, तो आप ले सकते हो। डैन लॉरेंस ने पिछले मैच में बॉलिंग करा दी और इसी ग्राउंड पर मैच था, तो आई होप कि शायद इस बार भी मैक्सवेल के दिमाग में वो चीज़ ज़रूर होगी एंड डैन लॉरेंस से जो बॉलिंग कराई जा सकती है, तो इस वजह से लेना ज़्यादा ज़रूरी है। सिर्फ बैटिंग की वजह से तो शायद मैं ना रखता, बट हाँ अभी बॉलिंग कराने के चांस है तो डैन लॉरेंस आपके पास में इंपॉर्टेंट बनता है। बाकी यहाँ से भी वेबस्टर तो ऑब्वियसली रहेगा ही रहेगा, बस ओवर की ज़्यादा उम्मीद मत रखना वेबस्टर से कि चार ओवर कराएगा, तीन कराएगा। इधर फिलहाल तो ये एक करा रहा है, मेरे को वही बहुत बड़ी बात लग रही है। मैक्सवेल यहाँ से आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों कराता हुआ दिखेगा, तो एक तरीके से जो पूरा टॉप ऑर्डर है भाई स्टार्स की टीम से ले सकते हो। मिडल ऑर्डर की बात आती है, स्टोइनिस एक मैच चला है, बाकी में कुछ भी नहीं किया अभी तक पूरे टूर्नामेंट में। हार्पर की बात करें बहुत नीचे, कार्टराइट का भी जो बैटिंग ऑर्डर है वो हार्पर नीचे आ गया तो और नीचे हो गया कार्टराइट का बैटिंग ऑर्डर, तो स्मॉल लीग के लिए नहीं बनता है।
ठीक है, तो भाई टॉप ऑर्डर ले लेना, उसके बाद में ये पाँच छः और सात नंबर के खिलाड़ी ज़्यादा यूजफुल नहीं बनते हैं स्मॉल लीग टीम के लिए। हाँ जीएल में ऑब्वियसली आप यहाँ से भाई स्टोइनिस हुआ, हार्पर हुआ, कार्टराइट हुआ, जीएल में ऑब्वियसली ट्राई कर सकते हो। आ, बाकी उसके बाद में यहाँ से आता है इमाद वसीम। ज़्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस तो इमाद वसीम का भी रहा नहीं है अभी तक, दोनों तीनों मैचेस में जितने भी खेला है, दो तीन ही खेला है अभी तक, आ, तो ज़्यादा खास तो देखने को नहीं मिला है, बट ठीक है, रखना हो तो टीम में मैनेज हो पाए तो रखना, ना तो इसको भी छोड़ ही सकते हो। बट जो नीचे तीनों पेस बॉलर्स आते हैं, कुल्टर नाइल, जोएल पेरिस और आज के लिए जो ऐड हुए हैं स्कॉट बोलैंड, जो पहले होबार्ट की टीम से खेलता था और ज़्यादा खेला नहीं है पिछले साल का, तो मेरे को लगता है बिग बैश खेला भी नहीं था, उससे पहले दो मैचेस, उससे पिछला सीजन पूरा खेला था, तो तब वही विकेट्स थे। बाकी स्कॉट बोलैंड नई बॉल के साथ में डालेगा, नई बॉल के साथ में आपको जोएल पेरिस और स्कॉट बोलैंड डालते हुए दिखेंगे, जो आई थिंक बहुत बढ़िया जोड़ी बनती है। दोनों ही बॉलर स्विंग कराते हैं और दिक्कतों में ज़रूर डालेंगे यहाँ से जो सिक्सर्स के शुरुआत के खिलाड़ी रहेंगे। ठीक है, ध्यान रखना दोनों बॉल, दोनों जो बॉलर्स है वो पावर प्ले में डालते हुए दिखेंगे। वहीं डेथ बॉलिंग की बात आएगी तो आपको कुल्टर नाइल के साथ में कोई एक इनमें से देखने को मिल जाएगा। कुल्टर नाइल डालेगा डेथ में, आ, उसकी स्लोअर वन स्पेस बाय दोनों काम आ सकते हैं, बढ़िया मिक्सअप रखता है वो। तो ये रहती है मेलबर्न स्टार्स की तरफ से जो पूरी प्लेइंग इलेवन है। बाकी इनके स्कोर की बात करो तो भाई ये चार खिलाड़ी हो रहे हैं स्कोर में। स्टैकेटी है जहाँ तक बाहर जाएगा कुल्टर नाइल आने के बाद वजह से, रोकेली को तो वैसे बाहर बैठाया गया। जोनाथन मैरलो मेरे को समझ में नहीं आया क्यों खिला रहे थे इसको। बाकी यहाँ से निक लार्किन भी अभी के लिए बाहर ही बैठा है, तो खेलने के चांसेस मेरे को चारों में से किसी के भी कम लगते हैं। आ, सिर्फ एक स्टैकेटी है शायद आ जाए, बाकी तो आई डोंट थिंक सो कि रहेगा। बाकी उसके अलावा ये स्कोर भी है बट ये आज के लिए नहीं खेलने वाले, तो इनको छोड़ देते हैं। सीधा आते हैं सिडनी सिक्सर्स की टीम के ऊपर। तो सिक्सर्स के पास में विंस है, फिलिप है, पैटरसन, हेनरिक्स, उसके बाद में Jordan Silk, Edward, Tom Curran है, Sean Abbott, Ben Dwarshuis, O'Keefe और उसके बाद में आपको यहाँ से टोड मर्फी देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट इनके भाई बात की जाए तो इनके पास में जैक्सन बर्ड भी है, जोएल डेविस भी है, हेडन कर भी है, मिच पेरी भी है और इन्होंने आज के लिए पिछले मैच में क्योंकि डैनियल ह्यूग्स नहीं था तो इस बार इन्होंने डैनियल ह्यूग्स को भी शामिल किया है। अब मेरे को क्या लग रहा है, इन्होंने डैनियल ह्यूग्स को शामिल किया है तो कर्टिस पैटरसन की जगह पर आ सकता है। पैटरसन पिछले मैच में फ्लॉप हुआ, उससे पहले तो ऑब्वियसली मैच वॉश आउट हो गया था, तो सिर्फ तेरह ही रन बना पाया था। तो शायद चांस थोड़े बहुत मेरे को जो लगता है कि कर्टिस पैटरसन की जगह पर वापस से डैनियल ह्यूग्स को खिलाया जा सकता है। ठीक है, ये एक चीज़ रहेगी। बाकी तो चेंजेस की बात करूँ तो पिछले मैच में भाई स्पिन थी, आ, क्योंकि पिच पर स्पिन थी तो सिक्सर्स ने क्या किया, टॉम करन भी आ गया था, तो भाई इनके पास में तीन पेस बॉलर्स हो गए थे, तो इन्होंने जैक्सन बर्ड को बाहर करके दो स्पिनर्स को खिलाया। अब आज के लिए भी सेम टैक्टिक्स ये यूज़ कर सकते हैं या फिर दोनों में से किसी एक स्पिनर को बाहर करके जैक्सन बर्ड टीम में आ सकता है। ठीक है, ये चेंज हो सकता है आज के लिए टीम में। आ, बाकी अगर बात करें भाई यहाँ से विंस है, एक मैच ज़रूर चला, बाकी में तो अभी तक विंस की तरफ से नील बटे सन्नाटा। फिलिप अभी तक ठीक ठाक पॉइंट्स देता हुआ रहा है, आज के लिए दिक्कत नहीं है फिलिप को ही रखना। क्यों हंड्रेड एंड वन परसेंट फिलिप ही रखना, क्यों? क्योंकि दूसरी साइड हार्पर है। ठीक है, दो ही ऑप्शन है विकेट कीपर में, फिलिप और हार्पर, तो दोनों में से आपको पता है फिलिप को लेना ज़्यादा बेटर चॉइस है। रन भी बना रहा है, नहीं भी बनाएगा तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है। ठीक है, ऐसा है क्योंकि हार्पर से तो वैसे भी उम्मीद लगा के नहीं बैठे हैं, हार्पर तो जीएल टीम्स के लिए बेस्ट है, एसएल के लिए तो भाई ऐसा है कि एकदम नैया डुबाने वाले खिलाड़ी, क्योंकि इतनी नीचे आ रहा है बैटिंग में।
बाकी नेक्स्ट बात की जाए तो यहाँ से कर्टिस पैटरसन, देखो ज़्यादा भरोसा मेरे को है नहीं पैटरसन जब तक तीन पर खेल रहा है। हाँ अगर इसको ओपन करा दे तो मैं ज़रूर थोड़ा सा भरोसा दिखाऊंगा, कर्टिस पैटरसन नेचुरली ओपनर है तो इस वजह से, बट तीन पर मेरे को उतना ज़्यादा बेटर चॉइस लगा नहीं। उसके अलावा मोइसेस हेनरिक्स, भगवान जाने कब बॉलिंग कराता है कब नहीं, भाई ये अपनी धुन में कभी देखो एक ओवर कराता हुआ नजर आएगा, कभी चार फेंक देगा, कभी फिर बीच में एक और, पिछले मैच में तो बॉलिंग ही नहीं कराई थी। तो मोइसेस हेनरिक्स का अलग ही चल रहा है, बट हाँ रन बीस बाईस बना रहा है तो ऑलराउंडर सेक्शन मिल जाएगा, रखना चाहो तो रख सकते हो। बट आपके लिए फिलिप यहाँ से इंपॉर्टेंट है। विंस मैं छोड़ता हूँ अभी के लिए फिफ्टी फिफ्टी चॉइस। टीम में अगर मैनेज हो पाया तो मैं ज़रूर रखूँगा, अदरवाइज थोड़ा लीव करने की तरफ देखेंगे। पैटरसन नहीं, मोइसेस हेनरिक्स ठीक है। जॉर्डन सिल्क वैसे तो कंसिस्टेंट है, रन्स वगैरह आप देखो तो तीन मैच अच्छे रन्स बनाए थे लगातार, बट अभी पिछले दो मैचेस में फ्लॉप होता हुआ आ रहा है। बट एक चीज़ ध्यान रखना, अगेंस्ट स्टार्स अच्छा खेलता है तो थोड़ा आपको सही परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। बाकी जैक एडवर्ड्स मस्ट पिक बनता है। टॉम करन आपके पास में सही ठीक ठाक सा पिक है। आ, देखो जब बैन हुआ था उससे पहले तीन आ, तीन मैच सॉरी तीन विकेट्स लिए थे, मैच में बोल रहा हूँ, तीन विकेट्स लिए थे। अभी पिछले मैच में सिर्फ दो ही ओवर कराए गए। उसके बाद में सीन एबट, बेन डार्से, जहाँ तक मैं मानता हूँ देखो यार मस्ट पिक है। पिछले मैच में वैसे बेन डार्से से भी और तो इन्होंने सिर्फ दो ही डलवाए थे, बट ये भी था ना कि सामने वाली टीम ने टारगेट जल्दी चेज कर दिया था। आ, बाकी यहाँ से स्टीव ओकीफ है, एक एक विकेट रहा था। उसके अलावा टोड मर्फी ने सिर्फ दो ओवर डाले थे। तो ये रही थी कहानी सिडनी सिक्सर्स की टीम से। अब नई बॉल के साथ में कौन डालता है, देखो इन केस अगर जैक्सन बर्ड खेलता है तो फिर क्या होगा, फिर शायद आपको जैक्सन बर्ड और यहाँ से सीन एबट भाई नई बॉल के साथ में डालते हुए दिख जाए। सीन एबट या फिर बेन डार्सेस में से कोई एक डालेगा बर्ड के साथ में। इन केस अगर बर्ड नहीं खेलता है तो फिर क्या होगा, फिर आपको जैक एडवर्ड्स और यहाँ से सीन एबट नई बॉल के साथ में डालते हुए दिखेंगे। ठीक है, क्लियर हो गया ना ये चीज़ है। बाकी डेथ बॉलिंग की बात की जाए तो एबट रहेगा, डार्सेस आपको डेथ में डालते हुए दिख सकता है। बाकी मिडल ओवर्स फिर स्टीव ओकीफ और ये मर्फी संभाल लेंगे। नेक्स्ट बात की जाए इनके तरफ से तो फिर आते हैं जैक्सन बर्ड। ऑब्वियसली अगर खेलता है तो मैं मानता हूँ मस्ट पिक है, क्योंकि अच्छी फॉर्म में था, लगातार दो दो विकेट्स निकाल रहा था। जोएल डेविस के खेलने के अब चांसेस कम हो गए हैं क्योंकि ऑब्वियसली करण आ चुका है। हेडन कर मेरे को समझ में नहीं आया टीम ने बैठा क्यों रखा है, बट हाँ इन केस अगर खेलता कर तो आई थिंक बेटर अच्छा पिक बनता है एक तरीके से, बहुत बढ़िया है, टीम में रख सकते हो अगर हेडन कर इन केस अगर खेला तो। आ, बाकी मिच पेरी के चांसेस कम है, वैसे फर्स्ट क्लास का आप इसका परफॉर्मेंस देख सकते हो, बॉलर तो ठीक है, विकेट्स वगैरह निकाल रखे हैं। और एट लास्ट डैनियल ह्यूग्स है, मेरे को बड़ा सही लगता है। देखो डैनियल ह्यूग्स पिछले दोनों मैचेस ये फ्लॉप हुआ है, बट स्टिल अगर खेलता है तो मैं भरोसा ज़रूर दिखाऊंगा ह्यूग्स के ऊपर, क्योंकि साठ बनाकर गया। उससे पहले के अगर हम इसके टी ट्वेंटी फॉर्म की बात करें तो रन्स हर मैच में यहाँ से थोड़ा स्लो खेलता है, बट हाँ रन बना जाता है, तो ये चीज़ ही ज़्यादा सही रहती है। बाकी स्टीवन स्मिथ वगैरह आज के लिए तो नहीं खेलेंगे, स्टीवन स्मिथ का रिटर्न होगा बारह जनवरी को जब थंडर के अगेंस्ट में इनका मैच है, तब की तब बात कर लेंगे। बट आ, उसके अलावा इस वेन्यू पर बात करें तो भाई स्टार्स ने 62 मैचेस खेले हैं, ऑब्वियसली जीते ज़्यादा है, चौंतीस जीते अट्ठाईस आ रहे हैं। सिक्सर्स की बात करें, सिक्सर्स के लिए ग्राउंड उतना बुरा नहीं है, अच्छा खेलते हैं। दस सॉरी ग्यारह में से छः जीते और पाँच मैचेस ही हारे हुए हैं। वहीं पर नेक्स्ट बात करते हैं रन्स की, कि आखिर वेन्यू पर रन्स कौन बनाता है, तो ग्लेन मैक्सवेल सबसे ऊपर सैंतालीस मैच में भाई तेरह सतहत्तर रन है, थर्टी सेवन के एवरेज के साथ में। स्टोइनिस ने इकतालीस मैच में एक हज़ार रन बनाए, बत्तीस का एवरेज रहा है। अभी इस सीजन बट सिर्फ एक ही बार चला है। कार्टराइट ने उन्नीस मैच में पाँच सौ पंद्रह बनाए हैं, बयालीस का एवरेज है। ध्यान रखना उन्नीस में से सात बार ये नोट आउट भी रहे तो एवरेज थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा हुआ है, वरना उन्नीस मैच में पाँच सौ पंद्रह रन इवन जिस जगह कार्टराइट खेलता है, जिस बैटिंग ऑर्डर पर खेलता है, वहाँ भी थोड़े से कमी है। आ, बाकी निक क्लार्क ने इक्कीस मैच में चार सौ नब्बे, ये इससे ज़्यादा। मोइसेस हेनरिक्स पंद्रह मैच में तीन सौ सात, इक्कीस का एवरेज है। Most of the time Moises Henriques इस ग्राउंड पर फ्लॉप होता है बैटिंग से। जॉर्डन सिल्क के नाम आठ मैच में ढाई सौ है, जो आई थिंक ठीक ठाक है। एवरेज की तरफ मत देखना इसके भी, क्योंकि आठ में से चार बार नोट आउट रहा है तो एवरेज थोड़ा बढ़ा हुआ है। बट हाँ स्टिल मैं बोलूँगा कि रन्स ठीक है आठ मैच में ढाई सौ सिल्क के हिसाब से। तो विंस ने नौ मैच में दो सौ छियालीस बनाए हुए हैं तीस के एवरेज के साथ में। तो ये रहते भाई अपने लिए जो वेन्यू लीडर्स है। वहीं पर अगर हम बॉलिंग की बात करें, स्कॉट बोलैंड ने सत्रह मैच में तेईस विकेट्स निकाल रखे हैं इस ग्राउंड पर। निकला सॉरी नथन कुल्टरनाइल, एनसीएन जो आप देख रहे हो वो है नथन कुल्टरनाइल, तो इक्कीस मैच में तेईस विकेट है यहाँ से नथन कुल्टरनाइल के। उसके बाद में सीन एवर्ट बारह मैच में अट्ठारह विकेट्स के साथ में। स्टोइनिस के विकेट थोड़े कम है, ओवर भी पूरे नहीं करें, बाईस मैच में सोलह, सेम गोज फॉर मैक्सवेल, चौंतीस मैच में सोलह विकेट्स है। बट वही होता है ना कि अगर एक ओवर भी करा दिया या एक बॉल भी डाल गया तो भी फिर वो काउंट हो जाता है मैच, तो वैसा वाला सीन है। बट हाँ अगर आप स्टिल देखोगे स्ट्राइक रेट वगैरह तो ठीक है, ख़राब तो है बट बहुत ही ज़्यादा ख़राब भी नहीं है। एक विकेट तो एटलीस्ट आपको निकालते हुए दिख सकता है इनकेस अगर बॉलिंग कराए तो। बाकी जैक्सन वर्ड सत्रह मैच में पंद्रह विकेट्स है, डार्सियस के भाई नौ मैच में तेरह विकेट्स। तो सारे बॉलर्स का जो रिकॉर्ड है वो काफ़ी ठीक देखने को मिलता है, except Stoinis, Maxwell and Jackson Bird. बाकी नेक्स्ट बात करें सीधा अपना हेड टू हेड सेक्शन के ऊपर, तो वहाँ पर आपको सिक्सर्स आगे निकलती हुई दिखती है। बट एक चीज़ और है, इस सीज़न में इन दोनों टीम्स के बीच में एक बार मैच हो चुका है जिसमें सिक्सर्स ने पहले बैटिंग की थी और स्टार्स ने भाई वो टारगेट जो है बड़ी आसानी से चेज कर दिया था। ठीक है, तो ऑलरेडी एक बार इस सीज़न में पहले जो है जो स्टार्स की टीम है वो जीत चुकी है सिक्सर्स से उनके होम ग्राउंड पर। अब आज के लिए तो स्पेशली इनके होम ग्राउंड पर मैच है। नेक्स्ट बात करें आखिर हेड टू हेड में रन्स कौन बनाता तो भाई मैक्सवेल का नाम ही है सबसे ऊपर, पैंतालीस के एवरेज से मैक्सवेल ने सत्रह मैच में सिक्स एटी एट रन बना रखे हैं, जो काफ़ी ठीक है। आ, बाकी मोइसेस हेनरिक्स के बीस मैच में चार सौ तिरासी, अट्ठाईस का एवरेज है। जेम्स विंस बारह मैच में थ्री एटी थ्री, अड़तीस का एवरेज विंस का यहाँ भी है, वेन्यू पर भी तीस का एवरेज था, तो ओवरऑल काफ़ी ठीक देखने को मिलता है। बस रिसेंट फॉर्म ही ख़राब है विंस का। आ, फिलिप ने तेरह मैच में थ्री फिफ्टी थ्री बना रखे हैं, उनतीस का एवरेज है। मार्कस स्टोइनिस ग्यारह मैच में तीन सौ इकतालीस, चौंतीस का एवरेज, बट एक बार यहाँ से डेढ़ सौ बना दिए थे पूरे। ठीक है, तीन सौ चालीस में से एक सौ पचास तो तकरीबन यहाँ से भाई एक ही मैच में आ गए थे स्टोइनिस के। बाकी जॉर्डन सिल्क पंद्रह मैच में तीन सौ सत्रह, पैंतालीस का एवरेज है। वही है, जॉर्डन सिल्क नोट आउट बहुत जाता है ना, तो एवरेज बढ़ा हुआ ही दिखता है। बाकी डैनियल ह्यूग्स के नाम फोर्टीन मैच में टू नाइन्टी फोर मात्र बाईस के एवरेज के साथ में।
अब आते हैं ज़रा नेक्स्ट निकल कर अपने बॉलिंग सेक्शन के ऊपर, तो उसमें ऑब्वियसली सीन एबट, डार्सियस, इन्हीं का नाम सबसे ऊपर देखने को मिलता है। एबट ने चौदह मैच में उन्नीस विकेट निकाल रखे हैं अगेंस्ट स्टार्स, डार्सियस के चौदह मैच में अट्ठारह विकेट्स है, स्टीव ओकीफ ने सोलह मैचेस में अट्ठारह विकेट्स निकाले हुए हैं, मैक्सवेल के नाम भी भाई तेरह मैच में ग्यारह विकेट है, तो एटलीस्ट मैक्सवेल चाहे इस वेन्यू पर ठीक ठाक सी ठीक ठाक बॉलिंग करता हूँ, बट हाँ सिक्सर्स के अगेंस्ट में अच्छी करता है। बोलैंड के चार मैच में छः विकेट्स हैं, नथन कुल्टर नाइल के छः मैच में छः विकेट्स हैं और टॉम करन के भी छः मैचेस में छः विकेट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इवन टॉम करन का जो स्ट्राइक रेट है बॉलिंग का वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, फोर्टीन पॉइंट वन सेवन का। तो ये रहते हैं अभी के लिए जो अपने भाई हेड टू हेड लीडर्स है। बाकी आते हैं ज़रा प्लेयर बैटल, तो वो भी आज के लिए बहुत ज़्यादा है वैसे तो। प्लेयर बैटल भी अगर नजर डालोगे, ब्यू वेबस्टर अगेंस्ट एबट तीन बार आउट हो चुके हैं तेरह बॉल में, हार्पर अगेंस्ट डार्सियस तीन बार आउट हुआ है, जैक्सन बर्ड के अगेंस्ट में बारह बॉल में बीस रन बनाकर दो बार आउट हो चुका है। अगर किसी को याद होगा जैक्सन बर्ड पता है लास्ट टाइम क्या रिकॉर्ड था, दस बॉल और यहाँ से बारह रन। जैक्सन बर्ड की सिर्फ दो बॉल खेली है हार्पर ने पिछले सा, आ, पिछले मैच में दोनों ही बॉल में चार मारा था। आ, बाकी यहाँ से मार्कस स्टोइनिस है, डार्सियस के अगेंस्ट में तीन बार आउट हुआ है पैंतीस बॉल में, हिल्टन कार्टराइट अगेंस्ट डार्सियस बीस बॉल में दो बार आउट हो चुका है, Glenn Maxwell against Sean Abbott दो बार आउट हुआ है और अगेंस्ट ओकीफ यहाँ से दो बार आउट हुआ है। उसके अलावा निक लार्किन अगेंस्ट ओकीफ दो बार अपनी जो विकेट है वो गवा चुका है चौबीस बॉल में। आ, बाकी अगर इधर से बात करें तो थोड़े से कम है। James Vince against Nathan Coulter Nile दो बार विकेट गवाई है, जॉर्डन सिल्क अगेंस्ट टैकेटी बारह बॉल में दो बार आउट हुआ है, Moises Henriques against Marcus Stoinis तीन बॉल में दो बार आउट हो चुका है। बट बात वो है ना कि स्टोनिस अभी बॉलिंग करा ही नहीं रहा है, करा भी रहा है तो सिर्फ वो एक ओवर की। आ, उसके अलावा डैनियल ह्यूग्स है जो मैक्सवेल के अगेंस्ट में तीन बार आउट हुआ है और मोस्ट प्रोबेबली वापस से मैक्सवेल दिक्कत देगा इनकेस अगर डैनियल ह्यूग्स खेलेगा तो। ठीक है, उसके अलावा यहाँ से मार्क स्टेगेटी है जो दो बार आउट कर चुका है मैक्सवेल को, सॉरी ह्यूग्स को। तो ये रहता है अभी के लिए जो अपने भाई प्लेयर बैटल है। सीधा आ जाते हैं अब टीम के ऊपर, टीम के बन के आ सकते हैं। टीम की जो हम बात करते हैं, विकेट कीपर सेक्शन में मैंने रखा है फिलिप को, वहीं बैटर सेक्शन में लॉरेंस है, उसके बाद में विंस को पिक किया हुआ है। ऑलराउंडर सेक्शन से स्टोइनिस, वेबस्टर, हेनरिक्स, मैक्सवेल और जैक एडवर्ड्स है। अब ये तो हो गया सेवन फोर वाला कॉम्बिनेशन, हाँ सॉरी टेन वन वाला कॉम्बिनेशन है, ठीक है। ये वाला हो जाता है अपना दस एक वाला कॉम्बिनेशन, जहाँ पर आप दो बैटर एक बैटर लो, काम चल सकता है। अब यहाँ पर एक चीज़ और है, अगर भाई अपना सेवन फोर वाले के साथ में जा रहे हो तो हेनरिक्स को हटाकर आप किसी बैटर के साथ में जा सकते हो, ठीक है। वहाँ पर फिर आप आ, मैं बोल सकता हूँ सिल्क वगैरह को आप ट्राई कर सकते हो, एक ऑप्शन वो बनता है। आ, बाकी ऑलराउंडर सेक्शन तो देख लिया, बॉलर सेक्शन के बारे के स्कॉट बोलैंड है मेरे पास में, यहाँ पर चाहो तो नथन कुल्टर नाइल ले सकते हो, ठीक है। बाकी डार्सियस और एबट अपने पास में मस्ट पिक बनते ही। अब यहाँ से मैंने एक चीज़ मिस की है, वो है स्पिनर को लेना, टोड मर्फी या फिर स्टीवन ओकीफ, मैं किसी एक को रखना चाहता था, बट हाँ अगर रखना है आपको भी तो भाई मोइसेस हेनरिक्स की जगह ही एक ऑप्शन बनता है जो मैं मानता हूँ कि उसकी जगह पर आप ले सकते हो, ठीक है। वैसे ऑप्शन तो एक और है, अगर स्टार्स की टीम के साथ में, अगर स्टार्स के प्लेयर की जगह लेना चाहो तो वो बनता है यहाँ से मार्कस स्टोइनिस की जगह पर, ठीक है, क्योंकि ये अभी के लिए ज़्यादा कुछ खास कर नहीं रहा है, तो अगर स्टोइनिस की जगह पिक करना हो तो भाई कर सकते हो।
बाकी हो जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। एंड बाकी तो Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।